पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन पी एफ एफ के जेरे एहतिमाम खेले जाने वाले नेशनल चैलिंज कप 2023 का आगाज हो गया इफ्तिताही मैच में नेवी ने पुलिस को शिकस दे दी नेशनल चैलिंज कप का मंगल 24 जनवरी से के पी स्टेडियम में रंगारंग आगाज हुआ पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन के तहट प्रीमेर मकाबलों में मलक भर की सबसे ज्यादा 27 डिमार्टमेंटल टीमें टाइटल के हुसूल के लिए मैदान में उतरेंगी इफ्तिताही मैच में नेवी ने पुलिस को एक सिफर से हरा दिया फैसला कुन गोल नॉमान ने स्कोर किया दूसरी जाने बलोहॉर में हाइर एजुकेशन कमीशन और वापड़ा का मैच दो-दो गोल से बराबर हो गया पिशावर में एर फोर्स और डव्यू एस टीसी के दर्बियान खेला जाने वाला मैच भी दो-दो गोल से बराबरी पर खतम हुआ इसके लावा चमन में अफगान कलब ने निमसो कलब हजारा को एक के मुकाबले में छे गोल से शिकस्ट दी अश्रफ ने हेट्रिक स्कोर की के अरेल ने पी ओएफ को साथ सिफर से शिकस्ट दी फाते टीम के मुहिन ने हेट्रिक बनाई वहीद ने दो गोल किये भावलपूर में रेलवेज और अश्रफ शुकर मिल्स के दर्मियान मकाबला बगेर किसी गोल के बराबर रहा वाज़ रहे के वापड़की टीम अपने अजास का दिफा कर रही है कराची पोर्ट ट्रस स्टेडियम में सपहर तीन बजे होने वाली इफ्तिताही तक्रीब में पी एफ एफ नॉर्मलाइसेशन कमीटी के चेर्मेन हारून मलिक अरकान मुहम्मद चाहित ने आस खोकर शाश्मी और दीगर एहम शक्सियाद चरीक हुए